एग्ज़ाम देने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि आपको किस तरीके से एक्यूरेसी आपको मैनेज करनी है कि आप अच्छे से अटैम्प्ट कर पाएँ, जो आप अपने सेफ जोन में आ जाएं। तो शुरू करते हैं वीडियो को बिना देरी के। पूरी वीडियो देखिएगा, छोटी वीडियो है लेकिन बहुत काम की वीडियो है। शुरू करते हैं। 2021 तक क्या होता था कि प्रीलिम्स के नंबर आपके ऐड हुआ करते थे, तो आपको यहाँ पर भी खींचने पड़ते थे नंबर, जो कि 160 प्लस रखने पड़ते थे, जो कि मेंस में फ़ायदा हो इससे। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। सोच कर ये जाना है कि आपको 100 ना करके ये सोच के जाना है कि मुझे मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं विद एक्यूरेसी। एक्यूरेसी का देखिए ध्यान रखिए, एक्यूरेसी बहुत ज़रूरी है। 2 या 3 क्वेश्चन जीएस सेक्शन में आप तुक्का मार सकते हैं, मैक्सिमम इससे ज़्यादा ना मारें तो ज़्यादा बेटर होगा। सेक्शन वाइज हम बात करेंगे। मैं एक बात आप ध्यान रखें, मैं बता रहा हूँ वो मिनिमम अटेम्प्ट बता रहा हूँ कि इससे कम करेंगे तो आप खतरे में आ जाएंगे। मैं Safe Attempt को ध्यान में रखकर चल रहा हूँ। इंग्लिश की अगर हम बात करते हैं, 15 प्लस आपको हर हालत में करने हैं। जीएस सेक्शन की अगर हम बात करते हैं, 13 प्लस आपको हर हालत में करने हैं। Maths की अगर हम बात करते हैं, 20 आपको करने पड़ेंगे स्कोर बढ़ाने के लिए। उसके बाद रीजनिंग की अगर बात करें तो 20 के आसपास आपको यहाँ भी करने पड़ेंगे। तो ओवरऑल मैंने क्या बताया, ये कम से कम आपको कितने करने हैं, 68। आपने देखा होगा मैंने कहीं पर भी माइनस नहीं लगाया है, हर जगह प्लस लगाया है। ये आपके अटेम्प्ट मिनिमम होने चाहिए। और ये कौन से अटेम्प्ट होने चाहिए, ये होने चाहिए 100% वाले। मतलब अगर आपने गलत भी किया है, आपके नेगेटिव होने के बाद बचें, कम से कम 68 क्वेश्चन बचने चाहिए। जनरल कैटेगरी वाले लोग ये चीज़ ध्यान में रख कर जाएं कि आपको 135 प्लस, ये मैं नंबरों की बात कर रहा हूँ कि 135 से कम नहीं आने चाहिए। ये नंबर ऑफ़ क्वेश्चन है आपके 68 प्लस, ये भी ध्यान रखना है आपको। ओबीसी वाले बच्चे हैं जो भी, उनको इस तरीके से करके आना है कि 130 प्लस मार्क्स आपके बने, 65 प्लस क्वेश्चंस आपको करके हर हाल में आने हैं। एससी एसटी वाले बच्चे जो भी हैं वो लोग इस तरीके से करके आएँ कि 122 के आसपास आपके नंबर बने कम से कम, यानी कि आपको 62 क्वेश्चन के आसपास सही करके आने हैं हर हालत में। ये मिनिमम है क्राइटेरिया, इससे नीचे आपको नहीं जाना है। बाकी आप पोल कराया जाएगा, आप पोल पर ज़रूर बताएं आकर, इसी चैनल की कम्युनिटी टैब में जाएंगे, पोल मिलेगा आपको, अपना अटैम्प्ट वहाँ पर बताएं कि आपने कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट किए हैं। ऑल the best, ध्यान रखें अपना, सेफ्टी के साथ एग्जाम देने जाएं। बाय।